नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में भारत के भूगोल से संबंधित महत्वपूर्ण पॉइंट को डिस्कस किया गया है। यह पार्ट टू है भारत के भूगोल का। इसका पहले भारत के भूगोल का पार्ट वन अपलोड हो चुका है, जो अभी तक नहीं देखे जाके देख लीजिएगा। प्लेलिस्ट में वीडियो आपको मिल जाएगा और इसका पीडीएफ Telegram group से डाउनलोड कर सकते हैं। इसका पीडीएफ भारत का जब भूगोल पूरा समाप्त हो जाएगा तो एक ही बार में इसका पूरा पीडीएफ को दे दिया जाएगा, ताकि आपको जो है पीडीएफ को बार बार खोजना ना पड़े Telegram group से। तो जो अभी तक Telegram group join है कि Telegram group join कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो आइए देखते हैं पहला पॉइंट। भारत के पठार में है दक्कन का पठार। दक्कन का पठार का जो मुख्य भाग है दक्कन ट्रैप कहलाता है और इसका निर्माण जो है बेसाल्ट लावा के अपक्षय एवं अपरदन के द्वारा हुआ है। दक्कन ट्रैप में कौन सी मिट्टी पाई जाती है? तो काली मिट्टी पाई जाती है, जो कपास के उत्पादन के लिए महत्वपूर्ण होती है। दक्कन ट्रैप का विस्तार जो है 16 डिग्री उत्तरी अक्षांश से लेकर उत्तर पूर्व में नागपुर तक जो है दक्कन ट्रैप का विस्तार है। दक्कन ट्रैप का निर्माण काल जो है क्रिटेशियस युग के अंतिम चरण में प्रारंभ हो, जा, हो जाता है। क्रिटेशियस युग के अंतिम चरण में प्रारंभ हो जाता है दक्कन ट्रैप का निर्माण। दक्कन के पठार का आकार कैसा है? तो त्रिभुजाकार है। उसके बाद पठार को मैप में दिखाया गया है, तो कौन कौन से पठार कहाँ पर, इसे मैप में एक बार आप लोग देख लीजिए। ये आपके है मालवा का पठार है और उसके ऊपर में बुंदेलखंड का पठार है, नीचे में बघेलखंड का पठार, ईस्ट में छोटा नागपुर का पठार और मेघालय में मेघालय का पठार है। महाराष्ट्र, ये देखिए महाराष्ट्र का पठार है, उसका नीचे कर्नाटक का पठार है, उसके बाद है दंडकारण्य का पठार है और ये आपके तेलंगाना का पठार है। यहाँ पर देखिए ये तेलंगाना का पठार है। इतना मैप में आपको याद रखना है पठार के बारे में। मेघालय पठार के विशिष्ट तथ्य के बारे में समझिए। मेघालय पठार का अन्य नाम क्या है? तो कार्बी एंगलोंग पठार तथा उत्तर कचार पहाड़ी बोला जाता है मेघालय पठार को। मेघालय पठार को जो है कार्बी एंगलोंग पठार तथा उत्तर कचार पहाड़ी भी बोला जाता है और इसका निर्माण जो है मेघालय के पठार का निर्माण भ्रंशन के कारण मालदा गैप द्वारा प्रायद्वीपीय भाग के पृथक्करण से हुआ है। जो मेघालय का पठार है वह प्रायद्वीपीय भारत का ही भाग है मेघालय का पठार। मालदा गैप इसकी अवस्थिति कहाँ पर है? तो पश्चिम बंगाल में इसकी अवस्थिति है और इसकी विशेषता क्या है? तो मेघालय के पठार को छोटा नागपुर पठार से अलग करने वाली संरचना कौन है? तो मालदा गैप है।
मेघालय के पठार को जो है छोटा नागपुर पठार से अलग करने वाली संरचना कौन है? तो मालदा गैप है। और मेघालय पठार की कुछ महत्वपूर्ण पहाड़ियां हैं जैसे कि गारो, खासी, जयंतियाँ, इसी क्रम में स्थित है गारो, खासी, जयंतिया। मेघालय पठार का स्वरूप क्या है? तो प्रायद्वीपीय पठार का ही भाग है मेघालय का पठार। नेक्स्ट पॉइंट है कि दंडकारण्य क्षेत्र स्थित है, तो भारत के मध्यवर्ती भाग में स्थित है दंडकारण्य क्षेत्र। अरावली एवं विंध्य श्रृंखला के मध्य स्थित पठार है, तो मालवा का पठार जो है अरावली एवं विंध्य श्रृंखला के मध्य में स्थित है। नेक्स्ट है क्रिटेशियस युग के दौरान अत्यधिक ज्वालामुखी उद्गार से निर्माण हुआ दक्कन ट्रैप का निर्माण होता है। हिमालय तथा भारत के अतिरिक्त प्रायद्वीपीय पर्वतों का निर्माण हुआ था सेनोजोइक महाकल्प में। हिमालय तथा भारत के अतिरिक्त प्रायद्वीपीय पर्वतों का निर्माण हुआ था सेनोजोइक महाकल्प में हुआ था। छोटा नागपुर पठार आकृति उदाहरण है। छोटा नागपुर पठार आकृति उदाहरण है एक अग्र गंभीर का, किसका है? एक अग्र गंभीर का उदाहरण है। नेक्स्ट है मालवा का पठार। जो मालवा का पठार है इसकी अवस्थिति अरावली एवं विंध्य श्रृंखलाओं के मध्य में है। मालवा का पठार स्थित है। मध्य उच्च भूमि, मध्य उच्च भूमि नर्मदा नदी के उत्तर में स्थित इसके अधिकतर भागों का नाम मालवा का पठार बोला जाता है। तो जो मालवा का पठार है नर्मदा के उत्तर में स्थित है। जो मालवा का पठार है इसकी लंबाई कितना है? तो 530 किलोमीटर है और चौड़ाई कितना है? 390 किलोमीटर चौड़ाई है मालवा के पठार का। सीमा निर्धारण जो है, उत्तरी सीमा जो है अरावली पर्वत द्वारा निर्धारित होता है, दक्षिणी सीमा विंध्य श्रेणी द्वारा निर्धारित होता है और पूर्वी सीमा जो है बुंदेलखंड पठार द्वारा निर्धारित किया जाता है। मालवा पठार की विशेषता क्या है? तो प्रायद्वीपीय क्षेत्र के लगभग प्रायद्वीपीय क्षेत्र के लगभग डेढ़ लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्र पर विस्तृत है मालवा का पठार। प्रायद्वीपीय क्षेत्र के लगभग जो है डेढ़ लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्र पर आपके विस्तृत है मालवा का पठार। नेक्स्ट पॉइंट है दंडकारण्य क्षेत्र। इसका विस्तार जो है उड़ीसा, छत्तीसगढ़, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, महाराष्ट्र राज्यों में है। क्षेत्रफल लगभग कितना है? तो बानवे हज़ार वर्ग किलोमीटर इसका क्षेत्रफल है। नेक्स्ट पॉइंट है छोटा नागपुर का पठार।
छोटा नागपुर के पठार की विशेषता क्या है? तो मध्य पश्चिमी भाग पर पाटभूमि की अवस्थिति। छोटा नागपुर पठार का विशेषता क्या है? तो मध्य पश्चिमी भाग पर जो है पाटभूमि की अवस्थिति है। दामोदर नदी द्वारा अपवाहित है, दामोदर नदी द्वारा जो है अपवाहित है। विभाजन, तो पांच छोटे पठार में जो है छोटा नागपुर का विभाजन है। इसमें पहला है पट का पठार, दूसरा है हजारीबाग का पठार, तीसरा है बाह्य पठार, चौथा है कोडरमा का पठार, पांचवा है रांची का पठार है। तो जो छोटा नागपुर का पठार है इसे पांच भागों में विभाजन किया जाता है। इसमें पहला है पट का पठार, दूसरा है हजारीबाग का पठार, तीसरा है बाह्य पठार, चौथा है कोडरमा पठार, पांचवा आपके रांची पठार। विशेष तथ्य क्या है? तो तीव्र स्कोपे वाले ढाल हैं, तीव्र स्कोपे वाले ढाल हैं छोटा नागपुर के पठार का। इसका अन्य नाम क्या है? तो छोटा नागपुर के जो पठार है इसका अन्य नाम है, इसे भारत का रूर भी बोला जाता है, इसे भारत का रूर भी बोला जाता है। नेक्स्ट है तटीय भाग। तटीय भाग भारत की तटरेखा के बारे में समझिए। तो भारतीय तटरेखा विशिष्ट तथ्य के बारे में समझिए। तटरेखा की कुल लंबाई, तटरेखा की कुल लंबाई ध्यान रखिएगा, तटरेखा, ठीक है, और जो आपके अंडमान निकोबार और लक्षद्वीप है उसके बारे में बात किया जा रहा है। तो तटरेखा की कुल लंबाई कितना है? तो पचहत्तर सौ सोलह पॉइंट छः किलोमीटर है, जिसमें मुख्य भूमि से लगे कुल तट की लंबाई कितना है? तो चौवन सौ बाईस पॉइंट छः किलोमीटर है, चौवन सौ बाईस पॉइंट छः किलोमीटर है, जिसमें मुख्य भूमि से दूर कुल तट की लंबाई कितना है? तो दो हज़ार चौरानवे किलोमीटर है। जैसे कि अंडमान निकोबार और लक्षद्वीप की कुल लंबाई कितना है? तो दो हज़ार चौरानवे है। और जो आपके नौ राज्य वाला आपके तट है इसकी लंबाई कितना है? तो चौवन हज़ार सॉरी चौवन सौ चौवन सौ बाईस किलोमीटर है। टोटल कितना है? तो पचहत्तर सौ सोलह पॉइंट छः किलोमीटर आपकी लंबाई है। उसके बाद है तटीय सीमा। पूर्व में जो है बंगाल की खाड़ी, पूर्व में आपके जो है बंगाल की खाड़ी है, पश्चिम में अरब सागर है और दक्षिण में हिंद महासागर है। इसका विस्तार जो है नौ राज्य और चार केंद्र शासित प्रदेश है। नौ राज्य एवं चार केंद्र शासित प्रदेश है। चार केंद्र शासित प्रदेश कौन कौन है यहाँ पर आप समझ लीजिए। पहला तो अंडमान निकोबार है, दूसरा है लक्षद्वीप, तीसरा है पुडुचेरी, पुडुचेरी हो गया, और पाँच तीन हो गया ना, अंडमान निकोबार, लक्षद्वीप और पुडुचेरी हो गया, और चौथा आपका है चौथा आपके यहाँ पर है दमन और दीप, दमन और दीप एवं नागर और हवेली, ये चार आपके केंद्र शासित प्रदेश हैं और नौ आपके राज्य हैं। तो भारतीय तटरेखा का विस्तार जो है नौ राज्य और चार केंद्र शासित प्रदेश में है। यहाँ पर नाम भी लिखा गया है। यहाँ पर देखिए जो नौ राज्य कौन कौन है, तो गुजरात है, महाराष्ट्र है, गोवा है, कर्नाटक है, केरल है, तमिलनाडु है, आंध्र प्रदेश है, उड़ीसा है और पश्चिम बंगाल है। सबसे लंबी जो तट कहाँ पर है तो गुजरात में है। और चार केंद्र शासित प्रदेश कौन कौन है तो दादर और नागर हवेली तथा दमन और दीप, लक्षद्वीप, पुडुचेरी, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह। नेक्स्ट है सर्वाधिक छोटी तटरेखा किसकी है तो पुडुचेरी की सर्वाधिक छोटी तटरेखा है। अगर राज्यों में बोलेगा तो किसका है, गोवा का है। किसका है, गोवा का। सर्वाधिक जो लंबी तटरेखा किसका है तो गुजरात का है, सर्वाधिक लंबी तटरेखा है। इतना आपको ध्यान में रखना है। उसके बाद नेक्स्ट है आपको मैप, मैप दिया गया है, इस मैप में आप समझ लीजिए भारत के तटीय राज्य के बारे में। तो भारत के तटीय राज्य आप मैप में भी देख लीजिए एक बार। ये आपके गुजरात है, ये आपके महाराष्ट्र है, महाराष्ट्र में जंजीरा बंदरगाह है। उसके बाद गोवा है, गोवा है, गोवा में ही जो है कलंगुट पुलीन है। कर्नाटक में उडुपी है। उसके बाद नीचे में केरल देखिए, और ये आपके हैं तमिलनाडु, तमिलनाडु में कन्याकुमारी, यहाँ पर देखिए जो कन्याकुमारी यहाँ पर है, ये आपकी कन्याकुमारी है। उसके बाद तूतीकोरिन है, ओरेबिले है, चेन्नई है, एन्नौर है। ये जो चारों आपके जो एक दो एक दो तीन चार पांचों लोकेशन जो कहाँ पर है, तमिलनाडु में। चेन्नई जो है तमिलनाडु की राजधानी है। और जो मरीन बीच है ये कहाँ पर है तो जो मरीन बीच है ये चेन्नई में ही स्थित है। नोट कीजिएगा, जो मरीन बीच है ये कहाँ पर है तो चेन्नई में ही स्थित है मरीन बीच। उसके बाद आंध्र प्रदेश है, विशाखापट्टनम, विशाखापट्टनम कहाँ पर है तो आंध्र प्रदेश में ही विशाखापट्टनम है। उड़ीसा, उड़ीसा में पारादीप है, गोपालपुर पुलीन है। उसके बाद है आपका पश्चिम बंगाल, दीघा पुलीन, हल्दिया, कोलकाता, ये आपके कहाँ पर है, पश्चिम बंगाल में है। तो सबसे लंबी सीमा किसकी है तो गुजरात की सबसे लंबी सीमा है। और सबसे छोटी सीमा राज्यों में किसकी है तो गोवा का है। किसका है, गोवा का। अगर बोलेगा केंद्र शासित प्रदेश में किसकी है तो किसकी है तो पुडुचेरी की है। किसकी है, पुडुचेरी की। इतना आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट है तट से समुद्र की ओर, तट से समुद्र की ओर, ये आपके तट है समुद्र की ओर। इसमें पहला है आधार रेखा, जिसे बेस लाइन बोला जाता है, जिसे जो है बेस लाइन बोला जाता है। अंतःस्थल से अंतःस्थल से सागर की ओर निकले भागों को मिलाने वाली सीधी रेखा को जो है बेस लाइन बोला जाता है, आधार रेखा बोला जाता है। उसके बाद है क्षेत्रीय सागर। क्षेत्रीय सागर को इंग्लिश में क्या बोला जाता है? तो टेरिटोरियल सी बोला जाता है। किसी भी देश का प्रादेशिक जल क्षेत्र कितना होता है? तो बारह नॉटिकल मील होता है, बारह नॉटिकल मील होता है। उसके बाद है अनन्य आर्थिक क्षेत्र, इसे इंग्लिश में क्या बोलते हैं? Exclusive economic zone. किसी भी देश के आधार रेखा से 200 समुद्री मील तक का जल क्षेत्र, किसी भी देश के आधार रेखा से 200 समुद्री मील तक का जल क्षेत्र। नेक्स्ट है विविध पॉइंट। भारत को सीमा शुल्क वसूली और वित्तीय अधिकार प्राप्त क्षेत्र है तो समीप समीपस्थ मंडल में है। आधार रेखा से 24, जो आधार रेखा है इससे 24 नॉटिकल मील तक, 24 नॉटिकल मील तक है, 24 नॉटिकल मील तक है। क्षेत्रीय सागर की दूरी आधार रेखा से सागर की ओर मापी जाती है तो 12 समुद्री मील तक। प्राचीन भारतीय इतिहास में हिंद महासागर का सूचक नाम था तो रत्नाकर था। क्या था? रत्नाकर जो है हिंद महासागर का सूचक नाम था। तटीय अपरदन में सर्वाधिक महत्वपूर्ण भूमिका होती है तो किसकी होती है? लहरों की सर्वाधिक भूमिका होती है। भारत का औसत समुद्र तल मापा जाता है चेन्नई के तल से। भारत का औसत समुद्र तल मापा जाता है तो चेन्नई तट से मापा जाता है। चौराबाड़ी ग्लेशियर के पिघलने के परिणाम स्वरूप जिस झील का निर्माण हुआ वह है गांधी सरोवर झील। कौन सा झील है? गांधी सरोवर झील है। स्थलीय भाग एवं आधार रेखा के मध्य सागरीय जल को कहा जाता है तो आंतरिक जल बोला जाता है। दोबारा देखिएगा, स्थलीय भाग एवं आधार रेखा के मध्य सागरीय जल को कहा जाता है तो क्या बोला जाता है? तो आंतरिक जल बोला जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है कि भारत के तट, भारत के तट, भारत के तटीय मैदान का भू आकृतिक आधार पर तीन भागों में वर्गीकरण किया गया है। भारत के तटीय मैदान का भू आकृतिक आधार पर जो है तीन भागों में वर्गीकरण किया गया है। पहला आपका है गुजरात या काठियावाड़ तटीय मैदान, गुजरात एवं दादरा और नागर हवेली तथा दमन और दीव तटीय भागों में विस्तृत है। दूसरा है पश्चिमी पश्चिमी तटीय मैदान और तीसरा है पूर्वी तटीय मैदान। जो इस इलाका को क्या बोलते हैं, इसे बोला जाता है गुजरात काठियावाड़ तटीय मैदान बोला जाता है। ये पहला हो गया। दूसरा है पश्चिमी तटीय मैदान, ये आपके हो गया, दूसरा हो गया। तीसरा है पूर्वी तटीय मैदान, ये आपके तीसरा है। भारत का पश्चिमी तट के बारे में समझिए तो परिचय दिया गया है भारत का पश्चिमी तट का। तो पश्चिमी घाट और अरब सागर के बीच स्थित एक संकीर्ण मैदान को जो है भारत का पश्चिमी घाट बोला जाता है। जैसे यहाँ पर समझिए, पश्चिमी घाट तो ये टोटल हो गया, ठीक है, और अरब सागर, अरब सागर के जो बीच का बीच का संकीर्ण मैदान है उसे क्या बोला गया है, तो उसे बोला गया है भारत का पश्चिमी तट बोला गया है, ठीक है। और इसका विभाजन जो है तीन भागों में किया गया है। उत्तरी भाग जो है कोंकण तट है, जो कहाँ से कहाँ तक है, तो मुंबई से गोवा तक है। कहाँ से? जो मुंबई से गोवा तक है उसे क्या बोला जाता है, उसे कोंकण तट बोला जाता है। दूसरा है मध्य भाग, कर्नाटक तट या किनारा तट बोला जाता है, जो कहाँ से कहाँ तक है, तो गोवा से मंगलुरु तक है, गोवा से गोवा से मंगलुरु तक है। और तीसरा है दक्षिणी भाग, मालाबार तट बोला जाता है दक्षिणी भाग को, मंगलुरु से कन्याकुमारी तक है। कहाँ है? मंगलुरु से कन्याकुमारी तक जो है विस्तार है दक्षिणी भाग का। इसे एक बार दोबारा आप देख लीजिए। परिचय में सबसे पहले क्या था, पश्चिमी घाट और अरब सागर के बीच स्थित जो संकीर्ण मैदान था उसे पश्चिमी भारत का पश्चिमी घाट बोला गया है। और इसका विभाजन तीन भागों में हुआ है। पहला तो पहला तो उत्तरी भाग जिसे कोंकण तट बोला गया है और जो मुंबई से गोवा तक है, जो कहाँ है, जो मुंबई से गोवा तक है। दूसरा है मध्य भाग, कर्नाटक तट या कनारा तट बोला जाता है, जो गोवा से जो गोवा से कहाँ पर है, मंगलुरु के मध्य में स्थित है। तीसरा है दक्षिणी भाग जिसे मालाबार तट बोला जाता है, जिसे मालाबार तट बोला जाता है, जो मंगलुरु से कन्याकुमारी तक है। कन्याकुमारी का लोकेशन आप लोग देख चुके हैं मैप में। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है भारत का पूर्वी तट, भारत का भारत का पूर्वी तट, ठीक है। महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी नदियों के डेल्टाओं द्वारा निर्मित उपजाऊ मैदान को जो है भारत का पूर्वी तट बोला जाता है। महानदी, गोदावरी, कृष्णा और कावेरी, इन सभी नदियों के डेल्टाओं द्वारा निर्मित उपजाऊ मैदान को क्या बोला जाता है, भारत का पूर्वी तट बोला जाता है।
उत्तरी सरकार का तट, उत्तरी सरकार का तट तो महानदी, ध्यान रखिएगा, महानदी एवं कृष्णा नदियों के बीच का जो मैदान है उसे उत्तरी सरकार तट बोला जाता है। महानदी, यहाँ पर ध्यान रखिएगा नदी का बात चल रहा है, महानदी हो गया, और कौन सी नदी है? कृष्णा नदी। इसके बीच में कौन सी नदी है? गोदावरी नदी है। तो इसका मतलब हो गया कि महानदी, गोदावरी नदी और कृष्णा नदी, इन तीनों नदियों के बीच का जो भाग है उसे, बीच के भाग का जो मैदान है उसे क्या बोला जाता है? उत्तरी सरकार तट बोला जाता है। उसके बाद है कोरोमंडल तट, आंध्र प्रदेश के फाल्स डीबी बिंदु से तमिलनाडु के केप कोमोरिन कन्याकुमारी तक विस्तृत है कोरोमंडल तट। तो इसका मतलब जो आपके कृष्णा नदी है, कृष्णा नदी से जो नीचे वाला इलाका हो जाएगा ये क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा कोरोमंडल तट हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा? कोरोमंडल तट हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है कि भारत के पश्चिमी तट पर स्थित प्रमुख बंदरगाह के बारे में समझिए। भारत के पश्चिमी तट पर स्थित प्रमुख बंदरगाह के बारे में आपको समझना है तो समझ लीजिए। मुंबई जो बंदरगाह है कहाँ पर स्थित है? तो महाराष्ट्र में स्थित है। कांडला कहाँ पर स्थित है? तो गुजरात में स्थित है कांडला। मार्मा गोवा कहाँ पर स्थित है? गोवा में स्थित है। जवाहर नेहरू जो बंदरगाह है ये कहाँ पर स्थित है? ये भी आपके महाराष्ट्र में स्थित है। जंजीरा बंदरगाह कहाँ पर स्थित है? महाराष्ट्र में, इसके बारे में देख चुके हैं। उडप्पी बंदरगाह कहाँ पर था? कर्नाटक में, इसे भी मैप में देख चुके हैं। कोचिंग बंदरगाह केरल में स्थित है। न्यू मंगलोर बंदरगाह कर्नाटक में स्थित है। तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ इंपॉर्टेंट बंदरगाह को आपको याद रखना है जो भारत के पश्चिमी तट पर स्थित है। भारत के जो पूर्वी तट पर कौन कौन से प्रमुख बंदरगाह स्थित है? तो इसमें पहला है विशाखापट्टनम, कहाँ पर स्थित है? आंध्र प्रदेश में स्थित है। हल्दिया पश्चिम बंगाल में स्थित है। पारादीप उड़ीसा में स्थित है। एन्नौर और न्यू तूतीकोरिन ये कहाँ पर स्थित है? तमिलनाडु में स्थित है। तो जो आपके भारत के पूर्वी तट है यहाँ पर चार इंपॉर्टेंट बंदरगाह जिसे आपको ध्यान में रखना है, एक जिससे कि जो तमिलनाडु में दो आपके इंपॉर्टेंट बंदरगाह है एन्नौर और न्यू तूतीकोरिन है। विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश में है, हल्दिया पश्चिम बंगाल में, पारादीप उड़ीसा में, एन्नौर और न्यू तूतीकोरिन आपके तमिलनाडु में। नेक्स्ट पॉइंट है द्वीप समूह। तो इसमें सबसे पहले बंगाल की खाड़ी के द्वीप समूह के बारे में समझेंगे कि बंगाल की खाड़ी में कौन-कौन से द्वीप हैं उसके बारे में जानेंगे, और उसके बाद जो है अरब सागर में कौन-कौन से द्वीप समूह हैं उसके बारे में समझेंगे। पहला इसमें दिया गया है बंगाल के खाड़ी के द्वीप समूह। बंगाल के खाड़ी के द्वीप समूह, इसमें पहला है अंडमान द्वीप समूह। जो अंडमान द्वीप समूह है ये आपके अंडमान निकोबार है, इधर आपके लक्षद्वीप है।
तो बात किया जा रहा है अंडमान द्वीप समूह के बारे में बात किया जा रहा है। तो सर्वोच्च शिखर कौन है? तो सैंडल पीक है, सैंडल पीक है। और इसकी ऊंचाई कितना है? तो 732 मीटर इसकी ऊंचाई है। द्वीपों की संख्या लगभग कितना है अंडमान द्वीप समूह में? तो 550 द्वीपों की संख्या, 550 द्वीपों की संख्या है। उत्पत्ति जो है तृतीयक पर्वत श्रेणी अराकान योमा के विस्तार से हुआ है। इसकी जो उत्पत्ति है तृतीयक पर्वत श्रेणी अराकान योमा के विस्तार से जो है अंडमान द्वीप समूह का निर्माण हुआ है। इसकी विशेषता क्या है? बलुआ पत्थर, चूना पत्थर और शैले। बलुआ पत्थर, चूना पत्थर और शैले। बैरन द्वीप, जो बैरन द्वीप है इसकी अवस्थिति कहाँ पर है? तो पोर्ट ब्लेयर से 135 किलोमीटर दूर उत्तर पूर्वी में आपके स्थित है बैरन द्वीप। जो बैरन द्वीप है कहाँ पर स्थित है? तो पोर्ट ब्लेयर से 135 किलोमीटर दूर उत्तर पूर्वी में स्थित है अंडमान सागर में। कहाँ पर? अंडमान सागर में स्थित है। दक्षिण एशिया एवं भारत का एकमात्र जो है सक्रिय ज्वालामुखी है। दक्षिण एशिया एवं भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी है। ये क्वेश्चन बार बार एग्जाम में पूछा जाता है। यहाँ तक तो इस क्वेश्चन को आईएएस में भी बार बार रिपीट किया जाता है किसी न किसी रूप में। उसके बाद नेक्स्ट है नारकोडम द्वीप। नारकोडम द्वीप जो है अंडमान सागर में स्थित, अंडमान सागर में स्थित जो है प्रसुप्त ज्वालामुखी है। जबकि बैरन द्वीप क्या है? एक सक्रिय ज्वालामुखी है। जबकि नारकोडम द्वीप जो है, नारकोडम द्वीप पर ही एक नारकोडम ज्वालामुखी है जो क्या है? एक प्रसुप्त ज्वालामुखी है, मतलब कि एक्टिव मोड में ये नहीं है। जबकि जो बैरन द्वीप है एक्टिव मोड में है, जबकि एक्टिव मोड में है, अभी भी इससे लावा निकल रहा है। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है निकोबार द्वीप समूह। निकोबार द्वीप समूह जैसे कि आपके ऊपर में अंडमान हो गया, ठीक है, और नीचे में आपके निकोबार हो गया। तो हम लोग जो अभी समझे अंडमान के बारे में समझे, अब नीचे में निकोबार। तो निकोबार द्वीप समूह, जो निकोबार द्वीप समूह है इसका सर्वोच्च चोटी कौन है? तो माउंट थुलियर है, माउंट थुलियर है। और इसकी ऊंचाई कितना है? तो 642 मीटर है। जो सैंडल पीक है इसकी ऊंचाई कितना था? तो 732 मीटर सैंडल पीक की ऊंचाई था, 732 मीटर। द्वीपों की संख्या कितनी है? तो लगभग 22 द्वीप हैं। कहाँ पर? निकोबार में। ऊपर वाला अंडमान था और नीचे वाला आपके निकोबार था, दोनों मिलाकर बोला जाता है अंडमान एवं निकोबार। तो जो निकोबार था यहाँ पर, सॉरी, जो निकोबार है यहाँ पर कितने द्वीप हैं? तो यहाँ पर 22 द्वीप हैं। जबकि जो अंडमान था, अंडमान में कितने द्वीप थे लगभग? तो लगभग आपके 550 द्वीप थे। जबकि जो नीचे वाला निकोबार है यहाँ पर लगभग 22 द्वीप हैं।
नेक्स्ट है दस डिग्री चैनल। दस डिग्री चैनल इसकी विशेषता क्या है? तो अंडमान और निकोबार द्वीपों को अलग करता है। तो कौन करता है? तो ध्यान रखिएगा जो दस डिग्री चैनल है अंडमान, अंडमान और अंडमान और निकोबार को कौन अलग करता है? तो दस डिग्री चैनल आपके अलग करता है। नेक्स्ट है श्रीहरिकोटा द्वीप की अवस्थिति के बारे में समझिए। जो श्रीहरिकोटा द्वीप है इसका अवस्थिति के बारे में आपको समझना है। तो कहाँ पर स्थित है? तो आंध्र प्रदेश में स्थित है, पुलिकट झील के निकट में स्थित है श्रीहरिकोटा। जो श्रीहरिकोटा द्वीप है आंध्र प्रदेश में स्थित है और पुलिकट झील के निकट में स्थित है। इसकी विशेषता क्या है? तो इसकी विशेषता है कि पुलिकट झील को जो है बंगाल की खाड़ी से पृथक करता है। पुलिकट झील को जो है बंगाल की खाड़ी से पृथक करता है श्रीहरिकोटा द्वीप। पुलिकट झील को जो है बंगाल की खाड़ी से पृथक करता है श्रीहरिकोटा, श्रीहरिकोटा द्वीप। यहाँ पर ध्यान रखना है जो पुलिकट झील है इसका विस्तार दो राज्यों में, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु, दोनों राज्यों में जो है पुलिकट झील का विस्तार है। भारत का उपग्रह प्रक्षेपण केंद्र कहाँ पर है? तो सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र आपके श्रीहरिकोटा में स्थित है। भारत का जो उपग्रह प्रक्षेपण केंद्र कहाँ पर स्थित है? तो श्रीहरिकोटा में स्थित है, जिसे सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र बोला जाता है। भारत के जो भी सैटेलाइट प्रक्षेपण होते हैं वो सारे कहाँ से किए जाते हैं? तो श्रीहरिकोटा से प्रक्षेपण किए जाते हैं। आपको ध्यान रखना है श्रीहरिकोटा कहाँ पर है? तो आंध्र प्रदेश राज्य में, आंध्र प्रदेश राज्य में यहाँ पर लिखा भी गया है। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है महत्वपूर्ण जल संधि स्ट्रेट चैनल के बारे में समझिएगा। यहाँ से भी एक क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। एक साइड आपके नाम दिया गया है और एक साइड आपके अवस्थिति बत-, अवस्थिति के बारे में बताया गया है। आठ डिग्री चैनल, आठ डिग्री चैनल जो है मिनिकाय, मिनिकाय एवं मालदीव के मध्य में स्थित है आठ डिग्री चैनल। तो जो आठ डिग्री चैनल है ये मिनिकाय भारत का लोकेशन है और मालदीव के मध्य में स्थित है आठ डिग्री चैनल। नौ डिग्री जो चैनल है मिनिकाय एवं लक्षद्वीप के मध्य में स्थित है। मिनिकाय एवं लक्ष, यहाँ पर आप समझ लीजिए ये आपके मान लेते हैं कि मालदीव है, ठीक है, मालदीव है, ये आपके मिनिकाय है, ये मिनिकाय है और ये आपके हैं लक्षद्वीप। तो मालदीव और मिनिकाय के बीच में आठ डिग्री चैनल है और मिनिकाय और लक्षद्वीप के बीच में नौ डिग्री चैनल है, नौ डिग्री चैनल है। जबकि दस डिग्री चैनल जो है लघु अंडमान एवं कार निकोबार के मध्य में है। लघु अंडमान एवं कार निकोबार के मध्य में, जिनके पास मैप है आप लोग मैप खोल के देखते रहिए।
उसके बाद है डंकन पास, जिनके पास ऑक्सफोर्ड का है, तो आप लोग पीछे सब मैप का जो सबसे पीछे जाइए, जो आपके जो भारत का मैप है उसके लास्ट में जाइएगा, वर्ल्ड के मैप के लास्ट में नहीं, भारत के मैप में लास्ट में जाइए, वहाँ पर आपको मिल जाएगा जो अंडमान निकोबार है उसका प्रॉपर मैप मिल जाएगा। डक्कन पास, डक्कन पास जो है लघु अंडमान एवं दक्षिण अंडमान के मध्य में स्थित है। जो 10 डिग्री चैनल था वो लघु अंडमान एवं कार निकोबार के मध्य में स्थित था, जबकि जो डक्कन पास है वो आपके लघु अंडमान और दक्षिण अंडमान के मध्य में स्थित है। कोको चैनल जो है कोको द्वीप म्यांमार एवं उत्तरी अंडमान के मध्य में स्थित है कोको चैनल। उसके बाद है पाक स्ट्रेट, जो पाक स्ट्रेट है वो आपके यहाँ पर है तमिलनाडु एवं श्रीलंका के मध्य में स्थित है पाक स्ट्रेट। मन्नार की खाड़ी जो है तमिलनाडु एवं श्रीलंका के मध्य में स्थित है मन्नार की खाड़ी। इतना आपको ध्यान में रखना है। उसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है। विश्व के सबसे बड़े और दुर्लभ बृहत्काय रॉबर केकड़े के लिए प्रसिद्ध है तो बांडूर समुद्री जैवमंडलीय संरक्षित क्षेत्र। कोको द्वीप म्यांमार एवं उत्तरी अंडमान के मध्य स्थित है कोको चैनल। भौगोलिक रूप से ग्रेट निकोबार के सबसे निकट इंडोनेशियाई द्वीप में कौन है? तो सुमात्रा द्वीप है। जावा मत बोलिएगा, सुमात्रा। ये यूपीएससी का पूछा हुआ सवाल है, ठीक है, ये यूपीएससी का पूछा हुआ सवाल है। भौगोलिक रूप से जो है ग्रेट निकोबार, ठीक है, ग्रेट निकोबार के सबसे नज़दीक में जो है कौन से इंडोनेशियाई द्वीप है? तो आपको ध्यान रखना है, शुरुआत में होता है सुमात्रा। आप लोग, हम लोग सभी लोग बोलते हैं जावा सुमात्रा, लेकिन होता है सुमात्रा जावा। तो पहले कौन आएगा? सुमात्रा, उसके बाद आपके आता है जावा। तो ध्यान रखिएगा, तो पहले में सुमात्रा, इसका मतलब कि जो ग्रेट निकोबार है उसके सबसे निकट में कौन सा द्वीप है इंडोनेशिया के? तो सुमात्रा द्वीप है। ये पूछा हुआ सवाल है यूपीएससी का। उसके बाद नेक्स्ट है अरब सागर के द्वीप समूह। हम लोग इसका पहले देखें बंगाल की खाड़ी के द्वीप समूह देखें, अब देखते हैं अरब सागर के द्वीप समूह के बारे में। तो इसमें है लक्षद्वीप, केंद्र शासित केंद्र शासित द्वीप प्रदेश के बारे में समझिए। तो अवस्थिति जो है केरल के मालाबार तट के समीप में स्थित है। ये केरल है, केरल के मालाबार तट है और यहाँ पर आपके लक्षद्वीप स्थित है। तो इसकी अवस्थिति जो है केरल के मालाबार तट के समीप स्थित है। आप लोग मैप में देखते रहिए। इसका पूर्व में नाम क्या था? तो लाकाद्वीप, मिनिकाय तथा अमीनी द्वीप इसका पूर्व में नाम था। वर्तमान में इसका नाम क्या है? तो लक्षद्वीप है। और लक्षद्वीप कब रखा गया है? तो उन्नीस सौ तिहत्तर में जो है लक्षद्वीप नाम रखा गया है। विस्तार इसका क्षेत्र जो है अरब सागर में केरल के कोचिंग तट से 220 से 240 किलोमीटर की दूरी पर विस्तृत द्वीपों का समूह है, ठीक है, द्वीपों का समूह है। और जो लक्षद्वीप है इसका क्षेत्रफल कितना है? तो 32 वर्ग किलोमीटर इसका क्षेत्रफल है। कुल द्वीप कितने हैं? तो तीन सौ, सॉरी, कुल कुल द्वीप कितने हैं? तो 36 द्वीप हैं। कितने द्वीप हैं? 36 द्वीप हैं। यहाँ पर आपको ध्यान से समझना है कि जो आपके, ये आपके अंडमान था, ठीक है, नीचे में निकोबार था, तो अंडमान में कितने द्वीप थे? तो लगभग 550 थे। और जो आपके निकोबार था यहाँ पर कितने द्वीप थे? तो यहाँ पर लगभग 22 द्वीप थे। कितने द्वीप थे? लगभग 22 द्वीप थे। जबकि जो लक्षद्वीप है, लक्षद्वीप है, इधर आपके अंडमान था, लक्षद्वीप में कितने द्वीप हैं? तो 36 द्वीप हैं। एग्जाम में पूछा जाता है, इसे ध्यान से याद रखिएगा। उसके बाद है 9 डिग्री चैनल मिनिकाय को लक्षद्वीप से पृथक करता है। 9 डिग्री चैनल जो है मिनिकाय को लक्षद्वीप से पृथक करता है। और जो 8 डिग्री चैनल है, जो 8 डिग्री चैनल है वह मिनिकाय को, मिनिकाय को जो है मालदीव से अलग करता है, 8 डिग्री चैनल। और जो 9 डिग्री चैनल है वो आपके मिनिकाय को जो है लक्षद्वीप से पृथक करता है। यहाँ पर है मिनिकाय, लक्षद्वीप का दूसरा सबसे बड़ा द्वीप है, जो मिनिकाय द्वीप है लक्षद्वीप का दूसरा सबसे बड़ा द्वीप है। कवरत्ती लक्षद्वीप की राजधानी है, जो कवरत्ती है लक्षद्वीप की राजधानी है, कवरत्ती द्वीप पर स्थित है। कहाँ पर स्थित है? तो कवरत्ती द्वीप पर स्थित है। नेक्स्ट है एंड्रॉट, लक्षद्वीप का सबसे बड़ा द्वीप है, इसे नोट कीजिएगा। लक्षद्वीप का सबसे बड़ा द्वीप कौन है? तो एंड्रॉट जो है लक्षद्वीप का सबसे बड़ा द्वीप है। नेक्स्ट है महाराष्ट्र स्थित द्वीप। महाराष्ट्र स्थित कौन कौन सा द्वीप है? तो एलिफेंटा द्वीप है। कौन है? एलिफेंटा द्वीप है, ध्यान रखिएगा ये द्वीप है एलिफेंटा द्वीप। मुंबई स्थित गेटवे ऑफ इंडिया से 10 किलोमीटर दूर है एलिफेंटा द्वीप। सालसेट द्वीप, हिस्ट्री में पढ़ते होंगे आप लोग सालसेट की संधि, तो सालसेट द्वीप पश्चिम तट पर स्थित है। मुंबई एवं थाने नगर इसी द्वीप पर स्थित है। मुंबई एवं थाने नगर जो द्वीप है, सॉरी मुंबई एवं थाने जो नगर है इसी द्वीप पर स्थित है, सालसेट द्वीप पर स्थित है। नेक्स्ट है अपतटीय द्वीपों की अवस्थिति के बारे में समझिए। गंगा के डेल्टा प्रदेशों, भारत के पूर्वी पश्चिमी तट तथा मन्नार की खाड़ी में स्थित द्वीप हैं। पीरम द्वीप जो है खंबात की खाड़ी में स्थित है। भैसला द्वीप काठियावाड़ा तट पर स्थित है। दीव, वैदा, नौरा, पीरतन, करुणभार जो ये द्वीप है कच्छ के तट पर स्थित है। खड़िया बेट तथा आलिया बेट जो द्वीप है नर्मदा, तापी नर्मदा तापी जो नदी है उसके मुहाने के निकट में स्थित है। उसके बाद है बूचर करंजा क्रॉस द्वीप कहाँ पर स्थित है? मुंबई के निकट में स्थित है। भटकल पिजन कॉक सेंट मेरी द्वीप मंगलुरु के तट के निकट स्थित है। न्यू मूर एवं गंगा सागर जो द्वीप है गंगा डेल्टा के आसपास में स्थित है। नेक्स्ट है कि भारत के राज्य क्षेत्र, भारत के राज्य क्षेत्र एवं केंद्र शासित प्रदेश। तो भारत में कितने राज्य हैं? अट्ठाईस राज्य और आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं। इसके बारे में समझना है। तो सबसे पहले राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में सम्मिलित भाग दिल्ली एनसीआर में कौन कौन से क्षेत्र आपके आते हैं? तो सबसे पहले तो दिल्ली आता है, उसके बाद हरियाणा के कुछ क्षेत्र आते हैं। कौन कौन? फरीदाबाद, गुरुग्राम, मेवात, रोहतक, सोनीपत, जींद जींद, रेवाड़ी, झज्जर, पानीपत, पलवल, भिवानी, महेंद्रगढ़, करनाल जिले, ये सारे जो डिस्ट्रिक्ट हैं ये आपके दिल्ली एनसीआर में आते हैं, लेकिन ये हरियाणा के डिस्ट्रिक्ट हैं। उत्तर प्रदेश के कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट जो है दिल्ली एनसीआर में आते हैं? तो मेरठ, गाजियाबाद, गौतम बुद्ध नगर, हापुड़, बुंदेल, बुलंदशहर, मुजफ्फरनगर, शामली, बागपत जिले ये आपके दिल्ली एनसीआर में आते हैं। उसके बाद राजस्थान के अलवर, भरतपुर जिले जो हैं दिल्ली एनसीआर में आते हैं। तो इतना आपको ध्यान में रखना है। उसके बाद नेक्स्ट है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से पांच बड़े राज्य के बारे में समझिए। भारत सरकार के गृह मंत्रालय के महापंजीयक कार्यालय के अनुसार ये डेटा है। क्षेत्रफल की दृष्टि से पांच बड़े राज्य। तो क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा भारत में कौन सा राज्य है? तो राजस्थान है। राजस्थान है। इसका क्षेत्रफल कितना है? तो इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख, तीन लाख बयालीस हजार दो सौ उनचालीस वर्ग किलोमीटर राजस्थान का क्षेत्रफल है। उसके बाद मध्य प्रदेश है। सेकेंड में, पहला में राजस्थान, दूसरा में मध्य प्रदेश, तीसरा में महाराष्ट्र, चौथा में उत्तर प्रदेश और पांचवा में गुजरात है। दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार भारत में जनसंख्या की दृष्टि से चार बड़े राज्य कौन कौन है? तो सबसे अधिक जनसंख्या कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश में है, उसके बाद महाराष्ट्र में है, महाराष्ट्र के बाद बिहार में है और बिहार के बाद पश्चिम बंगाल में है। उत्तर प्रदेश पहला नंबर पर, महाराष्ट्र दूसरा पर है, बिहार तीसरा पर है और पश्चिम बंगाल चौथा पर है। नेक्स्ट है कि मध्य प्रदेश की सीमा को स्पर्श करने वाले पांच राज्य, जो मध्य प्रदेश राज्य है उसकी सीमा किन किन राज्यों से लगती है? तो गुजरात, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़। गुजरात, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़ से सीमा लगती है मध्य प्रदेश से। तो आपको ध्यान रखना है कि मध्य प्रदेश से पांच राज्यों की सीमा लगती है। उत्तर प्रदेश की सीमा से स्पर्श करने वाले आठ राज्य एवं एक केंद्र शासित प्रदेश, तो इसमें देख लीजिए हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, बिहार, झारखंड, उत्तराखंड एवं दिल्ली। तो इसमें आठ राज्य और एक केंद्र शासित प्रदेश की सीमा जो है उत्तर प्रदेश से लगती है। उसके बाद है आंध्र प्रदेश राज्य की सीमा को स्पर्श करने वाले राज्य, तो उड़ीसा है, छत्तीसगढ़ है, तेलंगाना है, कर्नाटक है, तमिलनाडु है। और एक केंद्र शासित प्रदेश है जिसकी सीमा स्पर्श करती है आंध्र प्रदेश से, वो कौन है? तो पुडुचेरी है। कौन है? पुडुचेरी है। कौन है? पुडुचेरी है। और उसका कौन सा लोकेशन आपके आंध्र प्रदेश में है? तो यनम लोकेशन आपके आंध्र प्रदेश में है। नेक्स्ट पॉइंट है तेलंगाना राज्य। तेलंगाना राज्य से किन किन राज्यों की सीमा लगती है? तो छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश। जो यनम है, अनम की सीमा आपके आंध्र प्रदेश से लगती है, ना कि तेलंगाना से लगती है। तो एक, दो, तीन, चार राज्यों की सीमा आपके तेलंगाना से लगती है, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश की, ठीक है। उसके बाद है कर्नाटक राज्य। जो कर्नाटक राज्य है इसकी सीमा आंध्र प्रदेश से, महाराष्ट्र से, तेलंगाना से, गोवा, केरल, तमिलनाडु से लगती है। सीमा साझेदार राज्य कौन कौन है? तो आंध्र प्रदेश है, महाराष्ट्र है, तेलंगाना है, गोवा है, केरल है, तमिलनाडु है। इसे आप लोग मैप में जरूर देखिएगा, तभी आपको क्लियर होगा। उसके बाद केरल, केरल की सीमा जो है कर्नाटक, कर्नाटक तमिलनाडु से लगती है, कर्नाटक और तमिलनाडु से लगती है। जबकि जो केरल है, केरल में जो पुडुचेरी है उसका एक लोकेशन है माहे लोकेशन, ठीक है। तो एक तरीके से जो पुडुचेरी, जो पुडुचेरी का विस्तार भी कहाँ पर है? केरल तक आपके विस्तार है। तो दो राज्य एवं एक केंद्र शासित प्रदेश आपके स्थित है केरल में। तमिलनाडु में केरल, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश सीमा साझा करती हैं। केरल राज्य, कर्नाटक राज्य, आंध्र प्रदेश की सीमा लगती है तमिलनाडु से। जबकि जो पुडुचेरी क्षेत्र है इसकी भी सीमा तमिलनाडु से लगती है। जो पुडुचेरी के दो लोकेशन आपके तमिलनाडु में है, एक आपके पुडुचेरी क्षेत्र और कराईकल क्षेत्र जो है ये कहाँ पर है? ये आपके तमिलनाडु राज्य में है। आप लोग मैप में देखते रहिए, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है पंजाब। सीमा साझेदार राज्य कौन कौन है? तो राजस्थान है, हरियाणा है, हिमाचल प्रदेश है एवं केंद्र शासित प्रदेश जम्मू एवं कश्मीर है। कौन है? राजस्थान है, हरियाणा है, हिमाचल प्रदेश है एवं एक केंद्र शासित प्रदेश है जम्मू एवं कश्मीर है। छत्तीसगढ़ राज्य से सीमा किसे किसका लगता है? तो उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, उड़ीसा, झारखंड, तेलंगाना, महाराष्ट्र और आंध्र प्रदेश का लगता है।
नेक्स्ट है उत्तर पूर्वी राज्यों के सात बहनों के नाम से प्रसिद्ध राज्य कौन कौन है? तो अरुणाचल प्रदेश है, असम है, और असम के सीमावर्ती राज्य कौन कौन है? तो पश्चिम बंगाल, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, मेघालय। तो सात बहनों में कौन कौन आते हैं? अरुणाचल प्रदेश, असम, मेघालय, मणिपुर, मिजोरम, नागालैंड, त्रिपुरा। बाद में जो है इसे एट सिस्टर कर दिया गया है, इसमें सिक्किम को भी ले लिया गया है, ठीक है, इसमें सिक्किम को भी जोड़ लिया गया है। नेक्स्ट है मणिपुर विशिष्ट तथ्य के बारे में समझिए। इसकी विशेषता क्या है? तो पूर्वोत्तर भारत का स्थल अवरुद्ध राज्य, क्षेत्रफल बाईस हज़ार बाईस हज़ार तीन सौ सत्ताईस वर्ग किलोमीटर है। संपूर्ण भारत के भूसतह का जीरो पॉइंट सात प्रतिशत है। इसके जो स्थलाकृति है बानवे परसेंट भूमि पहाड़ी एवं पर्वतीय है। फुमडीज जो है लोकटक झील में तैरने वाले छोटे छोटे भूखंड या द्वीप हैं। विलुप्त प्राय संगाई हिरण का प्राकृतिक निवास स्थान है मणिपुर। जो लोकटक झील है, लोकटक झील में एक नेशनल पार्क पाया जाता है, उसका नाम है केबुल लामजाओ नेशनल पार्क, और केबुल लामजाओ नेशनल पार्क में ही संघाई हिरण पाई जाती है। राजधानी कहाँ पर है? तो इम्फाल राजधानी है। नेक्स्ट है राजस्थान विशिष्ट तथ्य के बारे में समझिए। तो थार मरुस्थल कहाँ पर है? तो राजस्थान में स्थित है थार मरुस्थल, और इसकी विशेषता क्या है? तो विश्व का सबसे घना बसा हुआ मरुस्थल कौन है? तो थार मरुस्थल है। तिरासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर आपके निवास करते हैं थार मरुस्थल में। मरुस्थल कालावधि अनुमानता जो है दस हज़ार वर्ष पुराना है थार मरुस्थल। नेक्स्ट है अरुणाचल प्रदेश विशिष्ट तथ्य के बारे में समझिए। 28 डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा जो है अरुणाचल प्रदेश के मध्य भाग से गुजरती है। भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2019 के बारे में समझिए। तो 80 प्रतिशत भाग जो है वनावरण है अरुणाचल प्रदेश का, और 12 प्रतिशत भाग जो है वनाच्छादित क्षेत्र राज्य के रक्षित वन है, मतलब प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट है। राजधानी ईटानगर है। वर्तमान स्थिति जनगणना 2011 के अनुसार जनसंख्या की दृष्टि से जो है भारत का आठवां बड़ा राज्य है और भारत का छठवां बड़ा राज्य है क्षेत्रफल की दृष्टि से। जनसंख्या की दृष्टि से आठवां है और क्षेत्रफल की दृष्टि से आपके छठा है। नेक्स्ट है कर्नाटक जो राज्य है उसके बारे में विशिष्ट तथ्य देखिए। राजधानी बेंगलुरु है। राजधानी कहाँ पर है? बेंगलुरु है। बेंगलुरु शहर को जो है सिलिकॉन वैली के नाम से जाना जाता है। सिलिकॉन वैली के नाम से जाना जाता है बेंगलुरु शहर को। मलनाड कर्नाटक का पहाड़ी एवं घने वनों से आच्छादित क्षेत्र है। कर्नाटक का पहाड़ी एवं घने वनों से आच्छादित क्षेत्र है मलनाड। भारत का IT power house किसे बोला जाता है? तो कर्नाटक को ही बोला जाता है। भारत का IT house power जो है, भारत का IT power house जो है सूचना प्रौद्योगिकी का हब बोला जाता है। जो मतलब कि IT power house को जो है सूचना प्रौद्योगिकी का हब बोला किसे जाता है? तो कर्नाटक को बोला जाता है। सिलिकॉन वैली स्टेट के नाम से भी जाना जाता है कर्नाटक को। सिलिकॉन वैली स्टेट के नाम से भी कर्नाटक को जाना जाता है। इतना आपको ध्यान में रखना है। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है छोटा नागपुर पठार के विशेष तथ्य के बारे में समझिए। तो सर्वाधिक विस्तार जो है झारखंड में हुआ है छोटा नागपुर पठार का, और इसकी विशेषता क्या है? तो पाट अंचल द्वीप रूपी स्थलाकृति इसकी सर्वाधिक विशेषता है। और इसकी जो स्थलाकृति है ऊंचे पहाड़ी शिखर, पहाड़ियाँ आदि इसकी जो है स्थलाकृति है। नेक्स्ट है आंध्र प्रदेश, इसका अन्य नाम क्या है? तो भारत का कोहिनूर के नाम से जाना जाता है आंध्र प्रदेश को। आंध्र प्रदेश की खान से ही विश्व प्रसिद्ध कोहिनूर हीरा आपके प्राप्त हुआ था। नेक्स्ट है विदर्भ के बारे में समझिए। तो इसकी जो अवस्थिति है महाराष्ट्र का उत्तर पूर्वी प्रादेशिक क्षेत्र में जो है विदर्भ की अवस्थिति है। भूकंप, भीषण भूकंप जो है लातूर जिले में कब आता है? तो 30 सितंबर उन्नीस सौ तिरानवे को आता है। जो विदर्भ है इसे दो डिवीज़न में बांटा गया है, एक है नागपुर डिवीज़न, दूसरा है अमरावती डिवीज़न। ये दोनों के अंतर्गत कौन-कौन से क्षेत्र आते हैं? तो नागपुर, अमरावती, चंद्रपुर, अकोला, वर्धा, बुल्ढाना, यवतमाला, भंडारा, गोंडिया, वासिम, गढ़चिरौली, ये दोनों आपके जो नागपुर और अमरावती इसके अंतर्गत ये सारे लोकेशन आपके आते हैं। उसके बाद है लातूर जो है महाराष्ट्र का एक जिला है जिसका मुख्यालय लातूर में स्थित है। वृष्टि छाया प्रदेश का आरंभ महाराष्ट्र से होता है। वृष्टि छाया क्षेत्र क्या होता है? तो यहाँ पर देखिए बारिश बहुत ही कम होता है और प्रेशर ज़्यादा होता है। नेक्स्ट पॉइंट है मध्य प्रदेश का भोपाल नगर जो है साढ़े मध्य प्रदेश का भोपाल नगर जो है तेईस डिग्री पच्चीस मिनट उत्तरी अक्षांश स्थित है, कर्क रेखा के दक्षिण में, कर्क रेखा के दक्षिण में स्थित है मध्य प्रदेश का भोपाल नगर। लटकी हुई सिल्ट से बंधे अपतरणों, मिट्टी एवं अन्य जैविक पदार्थों तथा सड़ती हुई वनस्पति से बना है फुमडीज। झुमरी तिलैया स्थित है कोडरमा जिला झारखंड में स्थित है। भारत में जनसंख्या के अनुसार तीसरा एवं क्षेत्रफल में बारहवां राज्य कौन है? तो बिहार है।
नेक्स्ट है कि सोनभद्र जिलों को स्पर्श करने वाले राज्य हैं। सोनभद्र जो जिला है उत्तर प्रदेश में स्थित है। तो सोनभद्र डिस्ट्रिक्ट से किन किन राज्यों की सीमा लगती है? तो छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, सॉरी छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, बिहार और झारखंड। ये आपके उत्तर प्रदेश से कोना पर स्थित है आपके सोनभद्र, ठीक है। छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, बिहार और झारखंड से सीमा लगता है सोनभद्र का। भारत के उनतीसवें राज्य वर्तमान में अट्ठाईसवां तेलंगाना की राजधानी कहाँ पर है? तो हैदराबाद में है। तमिलनाडु तट पर अवस्थित डेनमार्क से संबद्धता के लिए विख्यात है तरंगम बाड़ी। क्या है? तरंगम बाड़ी तमिलनाडु एवं पुडुचेरी की सीमा पर अवस्थित है। तमिलनाडु एवं पुडुचेरी की सीमा पर अवस्थित है। ओरेबिले क्या अवस्थित है? ओरेबिले। नेक्स्ट है भारत में भारत के केंद्र शासित प्रदेश के बारे में समझिए। तो जम्मू कश्मीर, लद्दाख, चंडीगढ़, दिल्ली, दमन दीप एवं दादर एंड नागरा हवेली। यहाँ पर देखिए दादर और नागर हवेली तथा दमन और दीप। उसके बाद है पुडुचेरी। जो पुडुचेरी है उसका निर्माण चार लोकेशन से मिलके होता है। पहला है पुडुचेरी, कराईकल, यनम और माहे। इन चार लोकेशन के मिलने से जो है पुडुचेरी का निर्माण होता है। उसके बाद है लक्षद्वीप, अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह। इसकी राजधानी कहाँ पर है? पोर्ट ब्लेयर है। लक्षद्वीप की राजधानी कहाँ पर है? तो कावारती में है। तो कितने हो गए? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और आठ। आठ आपके केंद्र शासित प्रदेश हैं। तो सबसे पहले समझिए अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के बारे में। इसकी अवस्थिति जो है अक्षांशीय विस्तार है। छः डिग्री छः डिग्री उत्तरी अक्षांश से चौदह डिग्री उत्तरी अक्षांश तक जो है अंडमान और निकोबार का विस्तार है। इसका जो देशांतरीय विस्तार है बानवे डिग्री पूर्वी देशांतर से जो है चौरानवे डिग्री पूर्वी देशांतर तक जो है चौरानवे डिग्री पूर्वी देशांतर तक जो है अंडमान एवं निकोबार का विस्तार है, ठीक है। ये आपके अक्षांश हो गया और ऊपर से नीचे आपके देशांतर हो गया है। दस डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा जो है उत्तरी दिशा में अंडमान द्वीप समूह एवं दक्षिणी दिशा में जो है निकोबार द्वीप समूह के बीच में स्थित है। क्षेत्रफल कितना है? तो बेरासी सौ उनचास वर्ग किलोमीटर अंडमान निकोबार का क्षेत्रफल है। जनसंख्या अड़तीस हज़ार पाँच सौ इक्यासी लोग रहते हैं। दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार राजधानी पोर्ट ब्लेयर है। और कौन कौन सी जनजाति आपकी पाई जाती है? तो महा, अंडमानी, ओंगो, जारवा, सेंटिनली। इसे नोट कीजिएगा इस जनजाति का नाम, ये बार बार एग्जाम में पूछा जाता है।
उसके बाद नेक्स्ट है दादर और नागर हवेली विशिष्ट तथ्य। इसकी सीमाएं जो है महाराष्ट्र और गुजरात में है। प्रमुख भाग दादरा एवं नागर हवेली। जनसंख्या तीन पॉइंट चार चार लाख है दो हज़ार ग्यारह की जन जनगणना के अनुसार। क्षेत्रफल चार सौ इक्यानवे, चार सौ इक्यानवे वर्ग किलोमीटर इसका क्षेत्रफल है। विशिष्ट तथ्य में क्या है तो तमिलनाडु एवं तमिलनाडु व आंध्र प्रदेश के तट का नाम क्या है तो कोरोमंडल है, इसे देख चुके हैं। तमिलनाडु व आंध्र प्रदेश के तट का नाम क्या है तो कोरोमंडल तट इसका नाम है। दीघा, गोपालपुर, मरीन सागरीय पुलिन क्रमशः अवस्थित है। तो जो दीघा है पश्चिम बंगाल में, गोपालपुर उड़ीसा में, मरीन सागरीय तमिलनाडु में स्थित है। केप कोमोरिन का अन्य नाम क्या है तो कन्याकुमारी इसका अन्य नाम है। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है दमन और दीव के विशिष्ट तथ्य के बारे में समझिए। पूर्वा स्थिति तो भारत का एक केंद्र शासित प्रदेश 26 जनवरी 2020 से पहले, क्षेत्रफल 111 वर्ग किलोमीटर, जनसंख्या दो लाख तैंतालीस हज़ार दो सौ सैंतालीस व्यक्ति निवास करते हैं दमन और दीव पर 2011 के जनगणना के अनुसार। नोट में क्या लिखा गया है तो 26 जनवरी 2020 से भारत में 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं। 26 जनवरी 2020 से दादरा और नागर हवेली, दमन और दीव का विलय कर जो है एक केंद्र शासित प्रदेश दादरा और नागर हवेली तथा दमन और दीव कर दिया गया है। नेक्स्ट है दिल्ली। दिल्ली के बारे में समझिए। दिल्ली आपके एक केंद्र शासित प्रदेश है। तो वर्तमान स्थिति भारत का राजधानी शहर है। क्षेत्रफल चौदह सौ तिरासी वर्ग किलोमीटर है। जनसंख्या वन पॉइंट छः आठ करोड़ निवास करती है दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार। जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश कौन है तो दिल्ली है। कुछ इंपॉर्टेंट परीक्षा उपयोगी तथ्य है तो भूभाग की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा संघ राज्य क्षेत्र कौन है तो लद्दाख है। दमन और दीव स्थित है। क्रमशः गुजरात के बालसाड़ और सोमनाथ जिले के निकट स्थित है। भारत में केंद्र भारत में केंद्र शासित प्रदेश की संख्या कितनी है तो आठ है। दादर दादरा और नागर हवेली तथा दमन और दीव पर अधिपत्य था तो पुर्तगालियों का अधिपत्य था। किसका था? दादरा और नागर हवेली तथा दमन और दीव पर किसका अधिपत्य था तो पुर्तगालियों का अधिपत्य था। नेक्स्ट है केंद्र शासित प्रदेश चंडीगढ़ के बारे में विशिष्ट तथ्य। इसका गठन कब किया गया है तो एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को चंडीगढ़ का गठन किया गया है। कितनी जनसंख्या है तो दस पॉइंट पाँच पाँच लाख जनसंख्या निवास करती है चंडीगढ़ में। पंजाब एवं हरियाणा की संयुक्त राजधानी कौन है? चंडीगढ़ है। और क्षेत्रफल कितना है तो एक सौ चौदह वर्ग किलोमीटर आपके चंडीगढ़ का क्षेत्रफल है। नेक्स्ट है लक्षद्वीप, भारत का सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश है लक्षद्वीप। भारत का जो है सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश है लक्षद्वीप। कितने व्यक्ति यहाँ पर रहते हैं तो चौंसठ हज़ार चार सौ तिहत्तर व्यक्ति रहते हैं जनगणना दो हज़ार ग्यारह के अनुसार। आ, कितना क्षेत्रफल है तो बत्तीस वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल है। कुल कितने द्वीप हैं तो छत्तीस द्वीप हैं। राजधानी आपके कवरत्ती है।
उसके बाद नेक्स्ट है पुडुचेरी। कौन है? पुडुचेरी। इसका विभाजन जो है चार जिलों में इसका विभाजन है। कराईकल और पुडुचेरी ये कहाँ पर है? तमिलनाडु में स्थित है, तमिलनाडु में स्थित है। यनम ये कहाँ पर है? तो आंध्र प्रदेश में स्थित है। माहे कहाँ पर स्थित है? तो केरला में स्थित है, केरला में स्थित है। तो इन चार लोकेशनों को मिलाकर जो है सॉरी इन चार लोकेशनों को मिलाकर जो है पुडुचेरी का निर्माण होता है। इन चार लोकेशनों को मिलाकर जो है पुडुचेरी का निर्माण होता है। कराईकल, पुडुचेरी ये कहाँ पर है? तमिलनाडु में। यनम कहाँ पर है? आंध्र प्रदेश में। माहे कहाँ पर है? केरला में है। क्षेत्रफल कितना है? तो 490 वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल है। जनसंख्या कितना है? तो 12.48 लाख जनसंख्या है जनगणना 2011 के अनुसार। राजधानी आपकी कहाँ पर है? तो पुडुचेरी राजधानी है।